नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आम बजट से cm Hemant को नहीं है कोई उम्मीद। बुधवार को देश का आम बजट संसद में पेश होने वाला है। इसे लेकर बयानबाजी भी शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आम बजट 2023 से कोई खास उम्मीद नहीं है। बता दें, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के साथ ही संसद के बजट सत्र 2023 की शुरुआत हो चुकी है। उनके अभिभाषण में सरकार के फ्यूचर प्लान की झलक दिख चुकी है। दूसरी तरफ दोनों सदनों में पेश आर्थिक सर्वे के मुताबिक साल 2022-23 में विकास दर सात फीसदी रहने का अनुमान है। अब देश के बजट की बारी है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन बुधवार एक फरवरी को आम बजट पेश करेंगी। बजट का प्रभाव हर आम और खास पर पड़ता है। इसके जरिए देश का आर्थिक विकास सुनिश्चित होता है। लेकिन बजट पेश होने से पहले ही राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आने वाले बजट की तुलना कथनी और करनी से की है। जमशेदपुर में उन्होंने कहा है कि बहुत बोला जाता है, होता कुछ है और आता कुछ और है। Jharkhand में सुबह शाम ठंड लगने लगी है। हालांकि मंगलवार को प्रदेश के कुछ जिलों में आसमान में हल्के बादल नजर आए। पिछले 24 घंटे की बात करें तो यहाँ मौसम शुष्क नजर आया। सबसे अधिक तापमान चाईबासा का 32 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि सबसे कम तापमान खूंटी में 11 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें, Ranchi स्थित मौसम कार्यालय के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि उत्तरी Jharkhand का जो भाग है, संथाल परगना, पलामू और हजारीबाग में न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। इन इलाकों में अगले दो से तीन दिनों में तापमान दो से चार डिग्री गिर सकता है। इसकी वजह मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि पश्चिमी विक्षोभ के जाने से जो ठंडी हवाएं आएंगी, उस कारण तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। Jharkhand के विकास के लिए पैसे की नहीं है कमी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खतियानी जोहार यात्रा से पूर्व जमशेदपुर में पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां जिलों में चल रहे विकास कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने कहा है कि अधिकारी पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ अपने कार्यों, जिम्मेदारियों एवं दायित्वों को निभाएं। योजनाओं के क्रियान्वयन में कोई कोताही नहीं बरतनी जानी चाहिए। जनता की समस्याओं को पूरी संवेदनशीलता के साथ सुने और उसका समाधान करे। इसमें जो अधिकारी लापरवाही तथा ढिलाई बरतेंगे, उनके खिलाफ सरकार कठोर कार्रवाई करने से पीछे नहीं हटेगी। उन्होंने कहा है कि अभी जिला स्तर पर समीक्षा हो रही है, बहुत जल्द और आक्रामक तरीके से योजनाओं की जमीनी हकीकत को जानने के लिए आएंगे।
गणतंत्र दिवस की झांकियों में जनजातीय मंत्रालय की झांकी को प्रथम स्थान। भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर कर्तव्य पथ पर निकली भव्य परेड में केंद्रीय मंत्रालयों के साथ साथ राज्य की झांकियों का भी प्रदर्शन किया गया था। केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय की झांकी को प्रथम पुरस्कार मिला है। बता दें, केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने यह पुरस्कार ग्रहण किया। पुरस्कार ग्रहण करने के बाद श्री मुंडा ने अपने मंत्रालय की इस उपलब्धि पर विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों को बधाई दी। उन्होंने कहा है कि जनजातीय कार्य मंत्रालय के द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह में देश भर के जनजातीय अतिथियों और झांकी कलाकारों के सम्मान में आयोजित स्वागत समारोह में शामिल होने का अवसर मिला। आज का यह समारोह मंत्रालय के लिए इसलिए भी उपलब्धियों का रहा क्योंकि कल ही मंत्रालय ने गणतंत्र दिवस की झांकियों में मंत्रालयों और विभागों की श्रेणी में श्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार हासिल किया। बाबूलाल मरांडी ने कहा, दूसरे के कंधे पर बंदूक रखकर गोली चला रही हेमंत सरकार। खतियानी संबंधी विधेयक के राज्यपाल द्वारा लौटाए जाने के बाद से राज्य की राजनीति गरमाई हुई है। मुद्दे को लेकर झामुमो जहां भाजपा पर हमलावर है, वहीं भाजपा इसे लेकर बचाव करती हुई दिखाई दे रही है। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर आरोप लगाते हुए कहा है कि उन्होंने कहा कि भाजपा ने कभी उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का विरोध नहीं किया, लेकिन हेमंत सरकार दूसरे के कंधे पर बंदूक रखकर गोली चला रही है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन ने अर्जुन मुंडा की सरकार को 1932 के खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति के नाम पर ही समर्थन वापस लेकर गिराई थी, तब वे राज्य के उप मुख्यमंत्री थे। हेमंत सोरेन को जवाब देना होगा कि आखिर 18 महीने तक वे पहली बार राज्य के मुख्यमंत्री रहे, फिर भी स्थानीय नीति और नियोजन नीति नहीं बनाई। Jharkhand में ऑनलाइन होगी ममता वाहनों की व्यवस्था। राज्य में जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के तहत गर्भवती महिलाओं और एक वर्ष तक के बीमार शिशुओं को अस्पताल पहुंचाने एवं अस्पताल से वापस घर लाने के लिए संचालित ममता वाहनों पर अब अधिक राशि खर्च की जाएगी। राज्य सरकार ने प्रति मरीज खर्च को बढ़ाया है। बता दें, राज्य सरकार ने प्रति मरीज खर्च होने वाली अधिकतम राशि आठ सौ रुपये से बढ़ाकर बारह सौ रुपये पचास रुपये कर दी है। इसके साथ ही ममता वाहनों पर खर्च की नई दर के साथ साथ पिछले साल राज्य में शुरू हुई बाइक एंबुलेंस सेवा के लिए भी दर तय कर दी है। ममता वाहन लाभुकों को निःशुल्क उपलब्ध कराए जाते हैं। राज्य में 2011 में शुरू जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के तहत केंद्र ने शुरू में ममता वाहन के लिए प्रति मरीज एक हज़ार रुपये अधिकतम राशि तय की थी, लेकिन इसे 2016 में घटाकर पाँच सौ रुपये सीमित कर दी गई थी। राज्य सरकार ने 2018 में यह राशि बढ़ाकर आठ सौ रुपये कर दी थी, जिसमें अतिरिक्त तीन सौ रुपये का वहन राज्य सरकार अपने बजट से कर रही थी।
cm Hemant बोले, राज्यपाल की आपत्तियों को दूर करने का करेंगे प्रयास। 1932 के खतियान संबंधी विधेयक को राज्यपाल से लौटाने के बाद से ही राज्य की राजनीति गरमा गई है। विधेयक को लेकर झामुमो और बीजेपी एक दूसरे पर वार पलटवार करने में लगे हुए हैं। इस संबंध में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जब पत्रकारों ने सवाल किया तो उन्होंने कहा है कि मैं राज्य के दौरे पर निकला था, तभी रास्ते में मीडिया के माध्यम से पता चला कि राज्यपाल ने 1932 के संबंधित विधेयक लौटा दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्यपाल ने क्या आपत्तियां जताई है और किन बातों पर उन्हें चिंता है, यह देखने के बाद ही इस पर कुछ बोल पाएंगे। उन्होंने कहा है कि विधेयक को लेकर राज्यपाल की चिंताओं को दूर करने का प्रयास करेंगे। धनबाद के आशीर्वाद टावर में आग से चौदह की मौत, अठारह घायल। Jharkhand के धनबाद जिले में शक्ति मंदिर रोड स्थित आशीर्वाद टावर में मंगलवार शाम को भीषण आग लग गई, जिसमें चौदह लोगों की जिंदा जलकर मौत हो गई है। इस अग्निकांड में अठारह लोग घायल बताए जा रहे हैं। धनबाद के जोड़ा फाटक इलाके में आशीर्वाद टावर में आग शाम को छह बजे लगी। Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने बताया है कि आशीर्वाद टावर के एक फ्लैट में विवाह का कार्यक्रम चल रहा था। सबसे पहले आग इसी फ्लैट में लगी और फैलकर विकराल रूप धारण कर लिया। घायलों को विभिन्न अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। दमकल विभाग की अग्निशमन दल ने रात्रि लगभग नौ बजे तक आग पर काबू पा लिया, लेकिन राहत एवं बचाव का कार्य अभी जारी है। ग्यारह सौ तीस वैकेंसी के लिए पहुंचे 150 अभ्यर्थी। धनबाद और प्रादेशिक नियोजनालय धनबाद में सोमवार को प्राइवेट कंपनियों की ओर से भर्ती कैंप का आयोजन हुआ। भर्ती कैंप में 18 से 27 वर्ष तक के अभ्यर्थियों के लिए 1130 पद पर वैकेंसी थी। बता दें, सोमवार को लगभग 150 अभ्यर्थी ही पहुंचे। साक्षात्कार व अन्य प्रक्रिया पूरी कर अंतिम रूप से बत्तीस का चयन करने की घोषणा की गई। भारत न्यूजीलैंड मैच के दौरान बंगाल का चोर गिरोह था एक्टिव। Ranchi पुलिस ने बंगाल से दो चोरों को गिरफ्तार किया है। इन चोरों ने Ranchi में हुए भारत न्यूजीलैंड मैच के दौरान 50 से अधिक मोबाइल की चोरी की थी। बता दें, भारत और न्यूजीलैंड के बीच Ranchi में हुए टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच के दौरान बंगाल से आए चोरों ने 50 से अधिक मोबाइल गायब कर दिए थे। मामले की शिकायत अलग अलग थानों में दर्ज की गई थी, जिसके बाद Ranchi एसएसपी के निर्देश पर बनी टीम ने मोबाइल गायब करने वाले दो शातिर चोरों को बंगाल के पुरुलिया से धर दबोचा है। हालांकि उनके पास से मात्र चार मोबाइल ही बरामद हो पाए हैं। हेल्थ मिनिस्टर को ढूंढ रहे आमरण अनशन पर बैठे स्वास्थ्य कर्मचारी। राज्य भर के तेरह हजार अनुबंध पर बहाल स्वास्थ्य कर्मचारी पिछले 24 जनवरी से आमरण अनशन पर हैं, जिस कारण कई स्वास्थ्य कर्मियों का स्वास्थ्य दिन प्रतिदिन बिगड़ता ही जा रहा है। सिर्फ स्वास्थ्य कर्मचारी ही नहीं बल्कि स्वास्थ्य केंद्र पर आने वाले मरीजों की भी स्थिति खराब होती जा रही है। बता दें, स्वास्थ्य कर्मचारियों की मांग है कि उन्हें नियमित किया जाए, क्योंकि पिछले पंद्रह वर्षों से वह काम कर रहे हैं।
उन्हें न तो काम के हिसाब से वेतन मिल रहा है और न ही सरकारी स्तर पर किसी तरह की सुविधा मुहैया हो पा रही है। स्वास्थ्य कर्मचारियों का कहना है कि कोरोना काल के दौरान उन्होंने अपनी जान पर खेलकर काम किया और आम लोगों की जान बचाई। इसके बावजूद स्वास्थ्य विभाग की तरफ से किसी भी तरह का कोई लाभ कर्मचारियों को नहीं दिया गया। आठ फरवरी तक नवोदय विद्यालय के लिए रजिस्ट्रेशन। जवाहर नवोदय विद्यालय में नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा के लिए अब आठ फरवरी तक रजिस्ट्रेशन होगा। नवोदय विद्यालय समिति ने इस संबंध में सोमवार को अधिसूचना जारी की है। अभी तक तय लक्ष्य से काफ़ी कम रजिस्ट्रेशन होने के कारण रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ाई गई है। पहले रजिस्ट्रेशन की अंतिम तारीख इकतीस जनवरी थी। बता दें, Ranchi जिले में इकतीस जनवरी की सुबह तक बारह सौ साठ रजिस्ट्रेशन हुआ था। इसमें सबसे अधिक रजिस्ट्रेशन मांडर प्रखंड से हुआ है। मांडरेस 112 रजिस्ट्रेशन हुआ, जबकि सबसे कम तीन रजिस्ट्रेशन इटकी से हुआ है। जैक बोर्ड बारहवीं परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी। Jharkhand एकेडमी काउंसिल ने इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के प्रवेश पत्र जारी कर दिए हैं। जैक बारहवीं की फाइनल परीक्षा 2023 के लिए अपना रजिस्ट्रेशन कराने वाले छात्रों के एडमिट कार्ड काउंसिल की आधिकारिक वेबसाइट jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर अपलोड किए जा चुके हैं। Jharkhand बोर्ड बारहवीं के छात्र ध्यान रखें कि ये एडमिट कार्ड केवल स्कूल की लॉगिन आईडी के जरिए ही डाउनलोड किए जा सकेंगे, यानी कि छात्र डायरेक्ट अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। छात्रों के संबंधित स्कूल प्रमुख के माध्यम से एडमिट कार्ड दिए जाएंगे। गर्ल्स हॉस्टल से रात नौ बजे के बाद निकलना मना। बीआईटी मेसरा प्रबंधन ने अपने विद्यार्थियों के लिए कोड ऑफ कंडक्ट 2023 जारी किया है। इसके तहत अब छात्राओं को रात नौ बजे से सुबह छः बजे तक छात्रावास के कमरे में रहना होगा। वहीं रात आठ बजे से पहले उन्हें गेट के अंदर प्रवेश कर जाना होगा। शाम साढ़े सात बजे के बाद किसी भी विभागीय संस्थान गतिविधि में छात्राओं को शामिल होने के लिए छात्रावास वार्डन सहायक से पूर्व अनुमति लेनी होगी। इसके लिए आवेदन गतिविधि संचालित करने वाले प्रभारी प्रोफेसर द्वारा अनुशंसित होना चाहिए और भाग लेने वाले छात्र छात्राओं की सूची में शामिल होना चाहिए। बीएड की चार हज़ार सीटें खाली। Jharkhand के 136 बीएड कॉलेज में तीसरे राउंड की काउंसलिंग के बाद भी चार हज़ार सीटें खाली रह गई है। कुल तेरह हज़ार छः सौ सीटों में अब तक लगभग पंचानवे सौ अभ्यर्थियों ने नामांकन ले लिया है। बता दें, Ranchi विश्वविद्यालय काउंसलिंग सेल अब सीटों को भरने के लिए इकतीस जनवरी से चौथे राउंड की काउंसलिंग शुरू करेगा। सेल के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर राजकुमार शर्मा ने बताया कि नामांकन के लिए चौथे चरण की काउंसलिंग का कार्य इकतीस जनवरी 2023 से शुरू हो रहा है। वैसे सभी अभ्यर्थी जिनका अभी तक कहीं नामांकन नहीं हो पाया है वह चौथे राउंड की काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। इस राउंड में आवेदन के लिए इकतीस जनवरी से 2 फरवरी 2023 तक का समय दिया गया है।
Jharkhand के सभी शहरों में होगा विद्युत शवदाह गृह का निर्माण। राज्य के सभी शहरों में विद्युत शवदाह गृह का निर्माण किया जाएगा। जुडको ने सभी शवदाह गृह के लिए एक ही मॉडल तैयार किया है। नगर विकास विभाग ने सभी नगर निकायों को शवदाह गृह निर्माण के लिए भूमि की तलाश कर प्रस्ताव देने का निर्देश दिया है। सभी निकाय जुडको द्वारा मॉडल का अनुसरण करेंगे। एक शवदाह गृह के निर्माण में लगभग तीन करोड़ रुपए की लागत आएगी। बता दें, पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि से निर्माण कार्य कराया जाएगा। शवदाह गृह गैस फॉरवर्ड होंगे। राज्य के सोलह नगर निकायों में विद्युत शवदाह गृह निर्माण शुरू कर दिया गया है। बेतला में उत्पात मचाने वाला सियार का हुआ पोस्टमार्टम। बेतला नेशनल पार्क से सटे ठेका सेमर के पास सोमवार को मृत पाए गए आतंक मचाने वाले सियार को पोस्टमार्टम के बाद दफना दिया गया। सियार ने कई बच्चों पर हमला कर उसे काट लिया था। सोमवार दोपहर बाद उक्त सियार ने पोखरी के एक बच्चे पर सीआरपीएफ कैंप के पास हमला कर दिया था। बच्चे द्वारा शोर मचाने पर स्थानीय ग्रामीण वहां पहुंचे और पत्थर से सियार को मार दिया। पिछले दिनों लगातार अज्ञात जानवर के हमले से घायल हो रहे बच्चों ने पहचान कर बताया कि उसी जानवर द्वारा पहले भी हमला किया गया था। रविवार की दोपहर को भी दो बच्चों को इसी सियार ने हमला किया था। जेजेएमपी का सब जोनल कमांडर अनिल ने किया सरेंडर। पलामू में पुलिस की लगातार बढ़ रही दबिश और सरकार के पुनर्वास नीति से प्रभावित होकर नक्सली संगठन जेजेएमपी का सब जोनल कमांडर अनिल भुइयां ने मंगलवार को सरेंडर किया। अनिल भुइयां ने पलामू एसपी चंदन कुमार सिन्हा, सीआरपीएफ एक सौ चौंतीस के कमांडेंट सुदेश कुमार तथा सीआरपीएफ एक सौ बहत्तर के कमांडेंट नृपेंद्र कुमार सिंह के समक्ष सरेंडर किया है। सरेंडर आत्मसमर्पण के दौरान उसके पास एक देसी कट्टा और 315 बोर के दो गोली भी पुलिस को सौंप दिया गया। सरकार ने 5000 कंपनियों को भेजा नोटिस। Jharkhand सरकार ने Jharkhand के लोगों को रोजगार देने के लिए नियोजन अधिनियम 2021 विधानसभा से पारित कराया था। इस कानून के तहत नियमावली अधिसूचित होने के एक महीने के भीतर 10 से अधिक कर्मचारी वाला सभी प्राइवेट कंपनियों को रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी था। हालांकि अभी महज 1100 कंपनियों ने ही रजिस्ट्रेशन कराया है। यह रजिस्ट्रेशन भी राज्य सरकार के दबाव पर बढ़ा है। पिछले साल दिसंबर तक महज 400 कंपनियों ने ही अपना रजिस्ट्रेशन कराया था। इस साल जनवरी माह में 701 नया रजिस्ट्रेशन हुआ है। बता दें, अब विभाग ने 5000 से अधिक कंपनियों को रजिस्ट्रेशन के लिए नोटिस भेजा है। हालांकि रजिस्ट्रेशन की अंतिम समय सीमा तय नहीं की गई। यह नियमावली पिछले साल 15 जुलाई को ही अधिसूचित हुई थी। एनपीएस में फंसी राशि का मोह नहीं छोड़ पा रही सरकार। राज्य के सरकारी कर्मचारियों की मांग के अनुरूप उन्हें पुरानी पेंशन योजना में शामिल करने के फैसले पर अमल कर चुके Jharkhand के अंठानवे प्रतिशत कर्मचारियों ने पुरानी पेंशन योजना के तहत कटौती के लिए सहमति प्रदान कर दी है। उनके खाते से राशि की कटौती भी शुरू हो चुकी है।
बता दें, Jharkhand भविष्य निधि निदेशालय के आंकड़ों के अनुसार एक लाख सोलह हज़ार तीन सौ तीन कर्मचारियों ने इसके लिए अपनी सहमति प्रदान की और सभी के खातों से राशि की कटौती भी शुरू हो चुकी है। यह आंकड़ा कुल कर्मियों के हिसाब से लगभग अंठानवे प्रतिशत है। ज्ञात हो कि Jharkhand में एक दिसंबर 2004 के बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मचारी नेशनल पेंशन स्कीम के दायरे में हैं। इसके तहत आने वाले एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ छब्बीस कर्मचारियों को Jharkhand सरकार ने पुरानी और नई पेंशन योजना में से किसी एक का विकल्प चुनने के लिए कहा गया था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.